वेलकम फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो में कंप्लीट जो हिंदी का जो मंगल फॉन्ट होता है रेमिंग्टन गेल 2, उसके बारे में पूरा जानकारी मिलने वाला है, ठीक है। चाहे हम beltron की जो है टाइपिंग टेस्ट दें या bihar ssc का टाइपिंग टेस्ट दें, अभी beltron वाला टाइपिंग टेस्ट हम लोगों का होने वाला है, उसके लिए यह खासकर ज़रूरी है। इसमें आपको पूरा कंप्लीट ट्यूटोरियल मिलेगा, यानी शुरू से लेकर अंतिम तक हम कैसे टाइप करेंगे एक ही वीडियो में, ठीक है। आपको क्या करना है, सबसे पहले या तो नोटपैड ओपन कर लेना है या वर्डपैड या वर्ड ओपन कर लेना है। हम वर्ड ओपन कर लेते हैं, विंडो बटन प्रेस करके वर्ड टाइप करके एंटर कर देते हैं, फिर से एंटर। वर्ड हमने ओपन कर लिया। यहाँ आपको थोड़ा सा पहले फॉन्ट साइज अधिक कर लेना है, हम यहाँ पे अधिक कर लेते हैं। और कैसे आप अपने कंप्यूटर में मंगल फॉन्ट इंस्टॉल करेंगे उसके लिए जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से कर सकते हैं। या आप यदि मोबाइल में टाइपिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए भी जो सॉफ्टवेयर होता है वो लिंक आपको वहाँ पर मिल जाएगा, वहाँ मोबाइल में भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ नीचे हम कंप्यूटर पर कर रहे हैं तो नीचे आएंगे जहाँ हमारा ई एन लिखा, यहाँ से हम हिंदी सेलेक्ट करेंगे और देख लेंगे यहाँ मेरा हिंदी इंडिक इनपुट 3 सेलेक्ट हो गया। देखिए यहाँ पर आपका फ़ॉन्ट चेंज होकर मंगलबडी हो गया, ठीक। हम पहला दिन जो अभ्यास करते हैं वो कैसे करते हैं, उंगली किस तरह से बैठाते हैं वो आपको बतलाते हैं। आप उसे पहले थोड़ा अभ्यास कर लीजिएगा, फिर दूसरा अभ्यास, फिर तीसरा अभ्यास, ठीक है। इस तरह से आप कीजिएगा। टोटल आपको एक ही वीडियो में हम बता रहे हैं, ठीक। तो ए छोड़कर आपको एस से उंगली बैठाना है, एस डी एफ जी पर, इस तरह से, ठीक है। और फिर आपको बीच में दो अक्षर छोड़ देना है, तो यहाँ से आपको उंगली बैठाना होगा डबल कोट्स, ये डबल कोट्स से फिर सेमी कॉलन एल के पर, इस तरह से हम यहाँ पर उंगली बैठा देंगे, चार चार उंगली, ठीक है। अब हम लेफ्ट से शुरू करेंगे तो यहाँ पर हमारा क्या आ रहा है, कैप्स लॉक ऑन है हमारा, पहले कैप्स लॉक ऑफ कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए एकार, एकार क, हर्ष इकार, ह, दीर्घ इकार, फिर यहाँ रखकर इस अंगूठा से चाहे इससे आप स्पेस बार, ठीक है। अब राइट साइड से यदि इधर से प्रेस करेंगे तो आधा तालव्य स, ये जो हलंत लगकर आया तो मंगल फॉन्ट में आधा होता है, आधा तालव्य स, य, दंत स, आकार, और फिर इसी को उठाकर र, फिर पीछे रखकर स्पेस, ठीक है। आप उंगली देख लीजिए हम कैसे बैठा रहे हैं, और आपको उसी तरह से उंगली बैठाकर अच्छे से टाइप करना होगा, ठीक है। एस डी एफ जी पर उंगली बैठा देना है, बीच में दो अक्षर को छोड़ देना है। तो कहाँ पे बैठाना पड़ेगा, ये डबल कोट से double quote semi colon L K J, L K पर, ठीक है। एक एक उंगली एक बार दबाना है। हम पहले देखिए यहाँ पर क्या प्रेस करेंगे, एस, है ना, एक आर, फिर दूसरा वाला उंगली, ये वाला उंगली देखिए क, फिर तीसरा उंगली दबाना है आपको हर्ष इकार, फिर चौथा वाला क ह, और फिर इसको उठाकर यहाँ आगे ले जाना है दीर्घ इकार, फिर पीछे रखकर तब आपको अंगूठा से स्पेस बार दबाना है, ठीक है। अब राइट साइड में ध्यान दीजिएगा तो हम पहले इसे दबाएंगे तो इसे होगा आधा तालव्य स, फिर दूसरा वाला उंगली को करेंगे तो य, फिर इससे करेंगे तो स, और फिर इससे करेंगे आकार, और फिर इसी से र, ठीक है।
तो आधा तालव्य स, य, दंत स, आकार, र, फिर स्पेस, ठीक है। तो इस तरह से आप फर्स्ट डे वाला जो है पहले अभ्यास कर लीजिए। उसके बाद जब आपका यह अभ्यास अच्छे से हो जाता है, उंगली बैठ जाता है, तब आपको फिर से इस पर उंगली बैठाना है और दूसरे दिन वाला अब अभ्यास करना है, ठीक है। तो हमारा उंगली ध्यान से देखिएगा हम क्या करते हैं यहाँ पर। अब चलिए पहला दिन वाला में एक और बता देते हैं। यहाँ पर पीछे जो एक अक्षर बच गया और इधर जो एक अक्षर बच गया, यहाँ देखिए ये स्लैश बच गया और ये पीछे ए बच गया। किसी किसी कीबोर्ड पर यह स्लैश ऊपर में मिलेगा आपको, है ना। हमारे में यहाँ दोनों साइड में एक अक्षर बच गया, तो हम इससे भी देख लेते हैं क्या होता है, है ना। तो ए प्रेस करते हैं यहाँ से, तो देखिए इससे क्या होता है, अनुस्वार होता है, अनुस्वार, है ना। इससे अनुस्वार लगता है। जैसे मान लीजिए मांगन लिखना हो तो म आकार अनुस्वार, है ना। फिर इधर करेंगे यदि इससे, इससे दबाएंगे तो क्या होता है, हमारा ब्रैकेट ओपन होता है। देखिए ब्रैकेट ओपन करने के लिए आपको कोड यहाँ देने का जरूरत नहीं है। ये वाला एक बार प्रेस कर देते हैं हम इस उंगली से, तो मेरा क्या होता है, ब्रैकेट ओपन हो जाता है, ठीक है। स्पेस दे देते हैं। तो इसका भी अभ्यास साथ साथ आप कर लीजिएगा। इससे हमारा क्या हो रहा है, इधर वाले से अनुस्वार और इससे हमारा क्या हो रहा है, ब्रैकेट हो रहा है, ठीक है, ओपन। चलिए अब ऊपर वाला अभ्यास करते हैं यहाँ पर, है ना, ऊपर वाला लाइन का। तो इसे उंगली ऐसे ऊपर ले जाएंगे तो इससे हमारा क्या हो गया, दीर्घ उकार, है ना, दीर्घ उकार, फिर म, फिर त, फिर ज और फिर ल, स्पेस लगाएंगे। अब फिर इधर देखिए राइट साइड में यहाँ से करना है, यहाँ से दोनों में एक अक्षर हमारा छूट जाएगा, ठीक है। ये वाला और ये वाला देखिए आपको छूट जाएगा। तो यहाँ पर हम कर रहे हैं यहाँ से, तो क्या हो जाएगा हमारा आधा ख, ख में हलंत लगा तो आधा ख, फिर देखिए च, फिर व, उंगली देखना है आपको ध्यान से, प और फिर न, फिर हम स्पेस लगा देंगे। एक बार हम फिर से आपको बतला रहे हैं, यहाँ पर देखिए एस डी एफ जी पर इस तरह से और डबल कोट्स, यहाँ पर हम इस तरह से उंगली रख देते हैं। ऊपर ले जाना है आपको, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर उंगली देखिए ध्यान से, है ना। यहाँ पे हमारा क्या हो गया, दीर्घ उकार, म, त, ज, ल, स्पेस, इधर आधा ख, च, व, प, न, स्पेस। अब जो हमारा ये इधर बच गया एक अक्षर और इधर एक अक्षर जो बच गया उसको टाइप कर देते हैं नीचे आकर। तो इससे क्या होता है हमारा, इससे हमारा क्या होता है, हर्ष उकार, और फिर इधर आएंगे, इससे क्या होता है हमारा कॉमा होता है, ठीक है। इससे क्या होगा, हर्ष उकार, और इससे हमारा क्या होगा, कॉमा होगा, ठीक है। इससे हर्ष उकार और इससे हमारा क्या होगा, कॉमा होगा, ठीक। तो ये ऊपर वाला भी लाइन का हमारा अभ्यास हो गया। अब हम नीचे वाला लाइन का अभ्यास करेंगे, ठीक है।
तो नीचे में जो अक्षर होता है वो ऊपर वाले के अपेक्षा दो अक्षर दोनों साइड में कम होता है, ठीक है। यहाँ जो अक्षर होगा, यहाँ जो अक्षर होगा, इसमें देखिए दो अक्षर ऊपर और नीचे बीच वाले से कम होता है। तो आपको उंगली यहीं पे बैठाना पड़ेगा। देखिए जब हम पहला बार उंगली उठाएंगे तो हमारा उंगली कहाँ आएगा, जेड पर आएगा, ठीक। और इधर राइट में उठाएंगे इधर में तो हमारा ये स्लैश पर आएगा, ठीक है। तो आपको देखिए यहाँ पर ध्यान से देखना है, हम इस तरह से उंगली बैठा लेते हैं और फिर इधर लाते हैं उंगली यहाँ पर, है ना, जेड पर। तो क्या हो रहा है यहाँ पे हमारा, ये देखिए आपको यहाँ पर ऐसे समझ में नहीं आएगा, यहाँ लिखिएगा तो र आ जाएगा। क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ पे लग रहा है र आ गया, है ना। लेकिन इसे हम आपको एक समझाते हैं, जैसे हमें मान लीजिए लिखना हो ग्रह, ठीक है, इसे समझने के लिए कुछ शब्द हमें लिखना होगा तब समझ में आएगा। तो हम यहाँ से ग लिखते हैं जैसे नीचे से, अब हमें ग्रह लिखना है तो ग में वो जो लगाना है ग्रह, ग्रह वो जो लगाना है उसके लिए आपको यही जेड प्रेस करना होता है। देखिए अब ह लगा दीजिए तो ग्रह बन जाएगा, ठीक है। जैसे आपको लिखना हो मान लीजिए फिर से ग्रह, तो ग लिखते यहीं से, एक्स से हमारा ग होता है दूसरा वाला उंगली से, और फिर ये जेड प्रेस कर देने से इसमें ग्रह लग गया, वो ग्रह जो बोलते हैं, ह ग्रह। तो इसलिए आप यदि केवल इसका अभ्यास करिएगा तो आपको थोड़ा समझ में नहीं आएगा। तो हम समझ गए यहाँ से क्या हो रहा है हमारा, ग्रह यदि लिखना हो, ग्रह या और कोई इस तरह से कोई शब्द आता है तो उसके लिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं ग, और ये जेड से ग्रह हो गया, ये बन गया, और ह ग्रह, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे अभ्यास कीजिए, है ना। तो पहला वाला उंगली से तो हम समझ गए, जैसे ग्रह, प्र लिखना हो, जैसे प्रहलाद, है ना, तो प ऊपर से हो गया और ये जेड से हमारा प्र, प्रह री, प्रहरी, देखिए प्रहरी हो गया, है ना। तो यहाँ से हम प्र, ग्र ये सब लिख सकते हैं, यहाँ से क्र भी लिख सकते हैं, है ना। जैसे क हमारा यहाँ से हो गया और यही जेड प्रेस करके हम क्र ऐसे लिख सकते हैं। इसको आपको शब्द के साथ समझना होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद वाला जो शब्द है, ये अक्षर है, वो हमारा ग, फिर उसके बाद तीसरा देखिए ब, है ना, फिर यहाँ से अ और इसी उंगली से फिर हर से ही, है ना, स्पेस, ठीक है। और फिर हम क्या करेंगे, इधर वाला उंगली से अब टाइप करेंगे, है ना, इधर वाला से। तो यहाँ पर देखिए पहले स्लैश पर, फिर दूसरा उंगली से ये, फिर यहाँ पर कॉमा वाले पर, और फिर यहाँ, और फिर यहाँ। तो हम यहाँ करते हैं, यहाँ पर देखिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, हम नीचे वाला उंगली प्रेस किया, आधा ध, ध में हलंत लगा तो आधा ध, ठीक है। फिर दूसरे वाला से आधा न, आधा मूर्धन्य न, आधा मूर्धन्य न, फिर ए, फिर उ, और फिर इसी से हमारा द, फिर लगाएंगे स्पेस, ठीक है। एक बार आपको हम फिर से दिखा देते हैं ये वाला जो नीचे वाला लाइन का है वो करके। तो पहला जो ये जेड है, इससे आपको क्या समझना है हमें, जैसे ग्रह, प्रहरी, क्र, क्रम लिखना हो तो ये सब हम लिख सकते हैं। जैसे क लिख दिए, जेड लगा देंगे तो क्र हो गया, म क्रम, देखिए क्रम हो गया। तो ये सब यदि आपको शब्द बनाना है तो जेड का यूज पड़ेगा, ठीक। अब इसके आगे का उंगली से यदि दबाते हैं तो यहाँ पर होता है ग, फिर ब, उंगली देखना है आपको, फिर अ और फिर हर सही स्पेस। अब इधर आएंगे तो यहाँ स्लैश से, है ना, इधर स्लैश से, यहाँ पर आधा ध, फिर अगले वाले उंगली से आधा मूर्धन्य न, फिर ए और फिर उ और फिर द.
तो इस तरह से आप क्या करिए, ये वाला भी अभ्यास पहले अच्छे से कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको फिर क्या करना होगा, तो पहले कुछ शब्द का अभ्यास करना पड़ेगा। तो टाइपिंग का ये बुक मिलता है, देखिए यहाँ पर हम आपको फोटो में दिखा रहे हैं इस तरह से। ये वाला जो टाइपिंग का बुक होता है ये आप यहाँ पर जो है ले सकते हैं, मार्केट में अवेलेबल होता है। तो इससे आप अभ्यास कर सकते हैं या कोई भी किताब से भी आप चाहें तो ये अभ्यास कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर जैसे इसमें कुछ शब्द है यहाँ पर, है ना, ये हम कुछ शब्द यहाँ पर आपको लिख कर दिखाते हैं। जैसे हमें काक, जब आप तीनों लाइन का अभ्यास कर लीजिएगा तो आप उंगली बैठाकर यहाँ पर कोई किताब, दूसरा किताब से भी कोई शब्द इस तरह से कार, हम्म, काक, ऐसे आप लिख करके यहाँ पर देख सकते हैं। अब जैसे हमें सिंह लिखना है, यहाँ देखिए दिक्कत क्या होगा, आप पहले हर सीकार लगा दीजिए, स लगाइए, ए से हमारा अनुस्वार हो गया, ह लगाते देखिए अभी लग रहा है गलत लिखे हम, लेकिन जैसे ही हम स्पेस बार दबाएंगे ये देखिए हमारा सही हो जाएगा, ठीक। फिर जब आप आगे कोई शब्द लिखते हैं, देखिए लग रहा है पीछे वाला गलत हो गया, लेकिन ऐसा कोई दिक्कत नहीं, आप लिखिए र अनुस्वार कर रंग, इस तरह से ठीक हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, शब्द को कुछ जो है अभ्यास कर लेना है, या तो हम जो आपको यहाँ शब्द बता रहे हैं उसको जो है आप अच्छे से अभ्यास कर लीजिएगा। हम एक वाक्य लिखते हैं, जैसे यहाँ बुक में लिखा है, है ना, आ, हिंसा, तो हिंसा हम्म की राह से सरकार को आ, हरी सही करें। अब देखिए यहाँ पे लगा है पूर्ण विराम। पूर्ण विराम कैसे लगाएंगे तो आपको समझना है, यहाँ पर इधर वाला उंगली से, देखिए यहाँ पर शिफ्ट यहाँ भी है और शिफ्ट आपको इधर भी दिखाई दे रहा होगा। तो जब हमें इधर से कोई अक्षर दबाना होता है इस वाले उंगली से, तो शिफ्ट का प्रयोग हम इधर वाला उंगली, ये उंगली से यहाँ पर दबाते हैं शिफ्ट, ठीक है। और जब हम इस हाथ से कहीं कोई अक्षर टाइप करते हैं तो हम शिफ्ट इस वाले उंगली से यहाँ पर इधर वाले को प्रेस करते हैं, ठीक। तो हमारा जो यहाँ पर mangal font में पूर्ण विराम होता है वो हमारा यहाँ पर देखिए वन से होता है, वन से, ठीक। तो इधर वाला उंगली से हम दबाएंगे वन, तो हम शिफ्ट जो है इधर वाले उंगली से यहाँ पर दबा देंगे। देखिए हम यहाँ पर करते हैं, यहाँ पे ऐसे शिफ्ट दबा देंगे इधर वाला उंगली से और यहाँ पे वन दबा देंगे, तो वहाँ देखिए आपका हो गया होगा पूर्ण विराम, ठीक। जैसे स्पेस दीजिएगा तो हो गया हमारा ठीक। तो शिफ्ट के साथ वन से आपको क्या मिलेगा, पूर्ण विराम लगेगा। तो ये वाला जो वाक्य है इसे आप अच्छे से जो है थोड़ा अभ्यास कीजिए तो फिर हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद और कुछ शब्द हम क्या करेंगे, फिर टाइप करेंगे। जैसे हमें मान लीजिए लिखना है वन, तो वन ऊपर में व न वन, है ना, त ज त, या तो आप कोई किताब से छोटा छोटा शब्द लिखिए या अपने मन से भी लिख सकते हैं अभ्यास करने के लिए, या नहीं तो ये बुक से आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। हम दूसरे लेसन पर आ जाते हैं, यहाँ पर कोई शब्द लिखने, जैसे देखिए अभी लिखना है अग्रसर, हम्म हमने सीखा अभी अ लिख देते हैं यहाँ से अ, ग, और यही जेड से बताया था ना, जेड से देखिए अग्रसर, अग्रसर इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है।
जैसे बिक्री लिखना है तो पहले हम यहाँ पर हर्षिकार लगा देते हैं, ब लगा देते हैं, क लिख देते हैं और यही जेड से और फिर दीर्घिकार, बिक्री हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर लिखिएगा। अब देखिए यहाँ पर नंबर का जो बात आता है, नंबर कैसे हम मंगल फॉन्ट में लिखते हैं, ठीक है। तो नंबर लिखने के लिए आपको ध्यान देना है, यहाँ से आपको नंबर लिखना है, क्योंकि इंग्लिश में जो नंबर होता है वो यहीं से टाइप होगा। यदि आप इधर जो नंबर की होता है, यदि आप यहाँ से नंबर टाइप कीजिएगा तो हिंदी में हो जाएगा। देखिए हम यहाँ पर इधर से करते हैं जैसे वन, तो देखिए वहाँ पर हिंदी में हो रहा है टू, इस तरह से हिंदी में हो जाएगा थ्री, है ना, ऐसे हिंदी में हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, हिंदी का जो हमारा यदि टाइपिंग में नंबर आता है लिखने के लिए, तो हमें इंग्लिश में लिखना है तो यहाँ से हम करेंगे। जैसे वन लिखना हो तो देखिए वन इंग्लिश में यहाँ पर आया, है ना, टू आया, इस तरह से थ्री आया, हम्म, फोर आया, ऐसे करके आप वन टू थ्री फोर यहाँ पर लिख सकते हो। तो नंबर लिखने के लिए हमको ध्यान देना है, यहाँ से लिखना है, ठीक है। तब आपका हिंदी में जो है यहाँ पर इंग्लिश वाला फॉन्ट में आएगा। अब जैसे हमें यहाँ पर अब शिफ्ट के साथ आपको अभ्यास करना होगा, ठीक। आप क्या कीजिए, अभ्यास कीजिए, वीडियो पॉज कर दीजिए, अभ्यास कीजिए, वीडियो पॉज कर दीजिए, इस तरह से आगे धीरे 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 कंप्लीट कर लीजिए, ठीक। एग्जाम बहुत नज़दीक है, बहुत जल्दी होने वाला है, तो अच्छे से अभ्यास कर लीजिए मंगल फॉन्ट में। और इंग्लिश तो आप जानते हैं, यदि जानते हैं तो ठीक, नहीं जानते हैं तो फिर उसके लिए भी हम कंप्लीट वीडियो बना देंगे। आप इसमें जो है हमें कमेंट कीजिएगा तो हम बना लेंगे, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर शिफ्ट वाला जो है अब अभ्यास करते हैं यहाँ पर। तो शिफ्ट के लिए पहले बीच वाला रोका करेंगे, है ना। तो शिफ्ट के लिए आपको क्या करना है, देखिए इधर वाला अक्षर जब दबाएंगे इधर वाला से, तो हम इधर से शिफ्ट दबाएंगे, ये वाला उंगली से इधर वाला शिफ्ट, ठीक है, यहाँ जो दिखाई दे रहा है। और जब ये वाला उंगली से हम टाइप करेंगे तो हमें शिफ्ट दबाना है इधर वाले उंगली से ये वाला शिफ्ट, ठीक। तो अब पहले हमें इधर वाला अभ्यास करना है तो हम इधर से शिफ्ट दबा देते हैं और फिर टाइप करते हैं तो देखते क्या होता है, ऐकार ऐकार क हलंत, क हलंत का मतलब हो गया आधा क, फिर आपको आधा था और फिर हमारा यहाँ पे ल, ये वाला ल जरूरत नहीं होता है, और फिर आधा भ, स्पेस कर देते हैं। हम्म, फिर शिफ्ट के साथ इधर वाला उंगली से प्रेस करते हैं तो यहाँ से होता है देखिए आधा मूर्धन्य स, फिर दूसरा वाला से कीजिए रू रू रुपया जैसे लिखना हो, फिर आधा दंत स, फिर आपका होगा ज्ञ ज्ञ, और फिर इसी को उठाकर करेंगे तो स्र, स्पेस लगाइए, देखिए आपको ये सही नजर आएगा, ठीक है। अब जो ये एक अक्षर बच गया और इधर भी एक अक्षर यहाँ पे बच गया, इससे हमारा क्या होता है, तो शिफ्ट दबाते हैं इधर वाला उंगली से और फिर ए दबाते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, हमारा आकार होता है। इससे क्या होता है, आकार। जैसे काम लिखना हो तो क आकार म काम, यहाँ से भी होता है, या क शिफ्ट के साथ ए म काम, ऐसे भी, तो इससे भी आकार होता है। और यहाँ हमारा क के से भी जो है आकार होता है काम, है ना। और फिर इधर शिफ्ट इससे दबाते हैं शिफ्ट को, ये वाला उंगली को, तो यहाँ पर देखिए क्या होता है, ब्रैकेट क्लोज होता है। देखिए इसी से हमारा बिना शिफ्ट का ब्रैकेट ओपन हुआ था, है ना। और इसी को यदि हम इस उंगली से शिफ्ट के साथ दबा देते हैं तो क्या होता है, ब्रैकेट बंद होता है। तो ये भी चीज़ हम यहाँ पर सीख लिए। ब्रैकेट खुलता इसी से है बिना शिफ्ट का, और ब्रैकेट बंद होता है इसी से शिफ्ट के साथ, ठीक है। तो ये बीच वाला हमारा शिफ्ट का अभ्यास हो गया।
अब फिर जब आप ये अभ्यास कर लेंगे तब आपको ऊपर वाला अभ्यास करना है, है ना। तो फिर हम इधर शिफ्ट दबाते हैं, ऊपर का लिखते हैं, तो इससे देखिए होता है चंद्र, केवल चंद्र लिखना हो, बिंदु नहीं चंद्र, तो हम ये प्रेस करते हैं डब्ल्यू, ठीक। फिर इधर देखिए आधा म यानी म हलंत है तो आधा म, फिर आधा त, है ना, फिर हम शिफ्ट दबाए हैं आधा ज और फिर हमारा आधा ल, स्पेस करते हैं। फिर देखिए अब ठीक दिख रहा है आपको। फिर इधर हम शिफ्ट के साथ यहाँ से करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा आधा अक्ष, अक्ष आधा, है ना। फिर यहाँ पर आधा च, आधा व, आधा प और आधा न, स्पेस लगाइए, देखिए अब आपका सही अक्षर दिख रहा होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप ऊपर वाला अभ्यास कीजिए। फिर हम इधर शिफ्ट दबाते हैं और ये देखते हैं क्या होता है, इससे, इससे होता है फ, इससे क्या होता है फ, ठीक है, स्पेस। और फिर यहाँ जो एक अक्षर बच गया इससे क्या होता है, इससे होता है दव संयुक्त, जैसे द्वारा, है ना, द्वारिका, तो दव संयुक्त यहाँ से होता है, दव संयुक्त, ठीक है। तो इस तरह से आप फिर ऊपर वाला अभ्यास कर लीजिए। अब हम करेंगे नीचे का अभ्यास, तो यहाँ पर फिर आ जाएंगे इस तरह से, है ना, यहाँ से करते हैं तो इधर शिफ्ट और इधर, तो यहाँ से क्या हो जाता है हमारा, देखिए आधा र दिख रहा है आपको, तो ये आधा र नहीं होता है, यहाँ पर आपको हम क्या करते हैं फिर शब्द बनाकर दिखाते हैं। जैसे हमने पहले बिना शिफ्ट का लिखा था तो ग और ये बिना शिफ्ट का जेड और फिर ह, तो ग्रह हो गया। इसको जैसे कर्क रेखा लिखना हो, कर्क, क और क पे फिर रेफ, तो क लिख दीजिए, फिर क लिखिए और इधर वाला उंगली से शिफ्ट और ये जेड दबाइएगा तो देखिए रेफ लग जाएगा ऊपर। जैसे स्पेस देंगे तो देखिए हमारा हो गया कर्क। जैसे गर्व लिखना हो, गर्व, तो ग व और शिफ्ट के साथ ये जेड दबा देना है तो गर्व हो जाएगा। तो इसको हम शब्द बनाकर ही इसका अभ्यास करते हैं जेड का, ठीक है। फिर इसके आगे कीजिए अब, तो यहाँ से हमारा हो जाएगा क्या, आधा ग, आधा ग, है ना, देखिए हो रहा है ना आधा ग, फिर आधा ब और फिर यहाँ पर ट और फिर यहाँ से ठ, ठीक है, स्पेस। अब इधर से कीजिए, शिफ्ट इधर दबा दिए और इधर से, तो यहाँ से होता है आधा घ और फिर झ, फिर हमारा यहाँ पर ढ और फिर इससे ड और फिर इसी से छ, ठीक है, इसी उंगली को आगे उठाकर छ, स्पेस। तो इस तरह से आप शिफ्ट के साथ भी अभ्यास कर लीजिए। जब हम शिफ्ट के साथ अभ्यास कर लेते हैं तब अब हम कुछ शब्द बनाते हैं जिसमें हमें दिक्कत होगा लिखने में। देखिए जैसे हमें यहाँ पर लिखना हो मान लीजिए रुपया, तो रुपया लिखना है तो बस सिंपल सा रू, यहाँ से रू, है ना, यहाँ से रू प य आकार, रुपया लिखा गया, सही है। विद्यालय लिखना है तो हर सीकार व, अब दय संयुक्त कहाँ से लाएंगे, दव संयुक्त तो यहाँ से था, है ना। दय संयुक्त लाने के लिए आपको क्या करना है, शिफ्ट दबाना है इस उंगली से, ये वाला उंगली देखिए, इससे यहाँ वाला शिफ्ट दबाना है, ठीक है। हम यहाँ पर शिफ्ट दबा देते हैं और ये जो ऊपर टिल्ड बटन दिख रहा है यहाँ पे वन के पहले, इसको दबा देना है, ठीक है। तो देखिए हो गया हमारा दय संयुक्त आकार ल य विद्यालय। ये आप जब सॉफ्टवेयर पे करेंगे तो दय संयुक्त जैसा हम किताब में रहता है वैसा आएगा, और यहाँ पर कर रहे हैं वर्ड में तो इस तरह से आएगा, ठीक है।
तो हम एक चीज सीखे, शिफ्ट के साथ ये टिल्ड बटन वन से जो पहले है, इससे हमारा दय संयुक्त होता है, ठीक है। और बिना शिफ्ट का यदि टिल्ड बटन दबाते हैं, बिना शिफ्ट का यहाँ पर, तो यहाँ पर डॉट, नीचे डॉट लगता है। जैसे हमें लिखना हो मान लीजिए बड़ी, बड़ी, तो ब ड लगाइए यहाँ पर शिफ्ट के साथ इससे ड, और फिर इसे एक बार दबा दीजिए, हो गया हमारा देखिए बड़ी, नीचे ये पॉइंट लग जाता है, बिंदा जिसको बोलते हैं, ये इससे लगता है बिना शिफ्ट का, ठीक है। जैसे आपको लिखना हो यहाँ पर पृथ्वी, तो प, प लगा दिया हमने, प, है ना। अब प में लगाना है री, नीचे री लगता है ना, वो कहाँ से लगाते हैं, तो देखिए यहाँ प्लस दिख रहा है ना, प्लस यहाँ से लगाना है प्री। अब आधा थ लिख दीजिए, तो अब देखिए क्या है, मंगल फॉन्ट में जो रेमिंग्टन गेल 2 पे हमारा टाइप होगा, बिहार एसएससी हो चाहे beltron हो, दोनों में रेमिंग्टन गेल 2 पे, 2 का मतलब क्या होता है, देखिए आपको क्या करना है, शब्द को पहले यदि आधा लिखाता है तो आधा लिखकर पूरा करना है और उसे हलंत के साथ फिर आधा करना होता है, ठीक है, तब जो है आपका वह वाक्य सही बनेगा। अभी हम आगे आपको दिखाएंगे वहां पर beltron की वेबसाइट पर भी चेक करके, है ना। यहाँ जैसे हमें पृथ्वी लिखना हो तो हमने प्री लगा दिया यहाँ से, है ना, आधा थ लगाएंगे यदि यहाँ से आधा थ, तो अभी यदि वह दीर्घकार कर देंगे तो यहाँ तो सही हो जाएगा, लेकिन सॉफ्टवेयर पर हमारा गलत हो जाएगा या beltron की टाइप, टाइपिंग में गलत हो जाएगा। आपको क्या करना है, पहले ये के लगाकर इसे पूरा कर देना है, ठीक। फिर शिफ्ट के साथ यही प्लस दबाना है, यानी हलंत आधा, और फिर व और फिर दीर्घिकार पृथ्वी, इस तरह से लिखना है, तब हमारा एग्जाम में सही होगा। अभी आप थोड़ा आगे जाकर अभी हम देखेंगे वेबसाइट पर, देखिएगा हमारा गलत हो जाएगा यदि हम आधा में ही उसे टाइप करते हैं, ठीक। यही बस ध्यान देना है, रेमिंग्टन गेल 2 में यही केवल अलग चीज है। जैसे मान लीजिए हमें लिखना है मरुस्थल, है ना, तो म, म लगा दिए, रू यहाँ से रू, है ना। अब देखिए स दबाए, स आधा करना है तो आपको क्या करना है, शिफ्ट के साथ ये प्लस दबा देना है, ठीक, हो गया। अब हम यहाँ से थ, आधा थ आया, पूरा कर कर मरुस्थल इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसका अभ्यास करना है, मतलब जो शब्द हमारा आधा लिखा रहा है कोई अक्षर, उसे पहले पूरा करना है के लगाकर, और फिर शिफ्ट के साथ प्लस दबाकर हलंत लगा के फिर आधा करेंगे, ठीक है। जैसे हम आपको यहाँ पर जैसे देखिए अब माँ लिखना है, ठीक, माँ यदि आप यहाँ एम एस वर्ड में टाइप करेंगे तो माँ आकार, है ना, चंद्र लगा देते हैं शिफ्ट के साथ ऐसे, और फिर बिंदा यानी अनुस्वार लगाने के लिए ए दबाते हैं, स्पेस लगाते हैं। देखिए इस तरह से आ जाएगा शब्द, आपको सही सही नजर नहीं आएगा, ये सही नहीं लिख रहा है, ठीक है। तो माँ यदि एम एस वर्ड में लिखना है तो माँ आकार, अब आपको थोड़ा सा कोड ध्यान देना होगा। ऐसे beltron के एग्जाम में या बिहार एस एस सी में कोड का जरूरत नहीं पड़ता है, ऐसा इसमें लिखा भी हुआ है, ठीक है।
अब कोड दबाना है तो देखिए कोड के लिए यही वाला कीबोर्ड कीपैड हमारा काम करता है। हमें क्या करना है, कीबोर्ड से अल्टर बटन प्रेस करना है। यहाँ देखिए अल्टर है ना, ये अल्टर हम एक उंगली से दबाए रहेंगे और फिर यहाँ आकर तेईस जीरो पाँच दबाकर अल्टर छोड़ देंगे। देखिए आपका वहाँ पर लिखा गया माँ, चंद्रबिंदु लिखा गया। तेईस जीरो पाँच होता है हमारा, किसका कोड होता है, चंद्रबिंदु का कोड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर माँ लिखने के लिए हम अल्टर तेईस जीरो पाँच दबा देंगे। अल्टर के साथ यहाँ पर तेईस जीरो पाँच, ये जो अल्टर है ये और तेईस जीरो पाँच, ठीक है। तो चंद्रबिंदु का तो कोड ये हमारा हो गया। अब जैसे देखिए उखली लिखना है, ठीक है, उखली, तो यहाँ पर उ हमने लिख दिया। अब इसे आपको क्या करना है, ये तो हुआ हमारा क्या, हर्ष उ, दीर्घ उ करना है आपको। तो दीर्घ उ करने के लिए क्या होता है, आपको शिफ्ट के साथ क्यू दबाना है। ऐसे शिफ्ट के साथ क्यू से तो फ होता है, लेकिन शिफ्ट के साथ क्यू दबाने से देखिए अभी हमारा हर्षु के बाद दीर्घ उ हो गया, ठीक, फिर ख और फिर ल दीर्घिकार उखली हो गया, ठीक। तो हमने यहाँ पर क्या सीखा, हर्षउ नहीं दीर्घ उ लगाना है तो पहले आपको हर्ष उ लिखना होगा और फिर शिफ्ट दबाना होगा, इधर शिफ्ट और फिर क्यू दबाकर इसे हम हर्ष उ कर सकते हैं, ठीक। तो ये भी हमारा जो है यहाँ पर हो गया। फिर देखिए नया कुछ देखते हैं यहाँ पर हम। अब जैसे हमें लिखना है, देखिए यहाँ पर कुछ जो यहाँ पर नंबर से कुछ कोड लिखाता है, है ना। जैसे हमें लिखना है मान लीजिए राष्ट्र, तो राष्ट्र देखिए कैसे लिखिएगा। देखिए यहाँ जेड से क्या क्या हो सकता है, र आकार, अब यहाँ पर शिफ्ट के साथ ये दबाएंगे हम ये वाला, तो आधा मूर्धन्य स हो गया, लेकिन इसे पहले पूरा कर लेना है तो के दबाते हैं, फिर शिफ्ट के साथ प्लस से हलंत, फिर यहाँ ट है ना, और फिर जेड को प्रेस कर दीजिए, स्पेस लगाइए, देखिए राष्ट्र बन गया, ठीक है। तो यही जेड से हमारा ट्र भी हो गया, ठीक है। अब बार बार लिखना है तो बार बार में बीच में डैश लगा हुआ है, तो बार, अब बीच में डैश है तो डैश किससे होता है हमारा, इधर शिफ्ट प्रेस करना है इधर वाला उंगली से, और यहाँ से आपको फाइव प्रेस कर देना है, हो गया। अब फिर बार बार लिख दीजिए, तो शिफ्ट फाइव से, ये शिफ्ट के साथ फाइव से हमारा क्या होता है, डैश लगता है। अब जैसे लिखना है युद्ध, युद्ध है ना, तो आपको एक चीज याद रखना होगा। देखिए युद्ध के लिए यू हमने लिख दिया, दध संयुक्त के लिए होता है इधर शिफ्ट और इधर एट नंबर, दध संयुक्त है ना। तो यहाँ पर ये ऐसे दिखेगा, फिर सॉफ्टवेयर पे आपको दध संयुक्त एक में ही दिखेगा। तो आपको धत्री याद रखना है, दध संयुक्त होता है शिफ्ट के साथ एट से, है ना। धत्री यानी त्र होता है हमारा किससे, शिफ्ट के साथ नाइन से, और धत्री री, री होता है हमारा शिफ्ट के साथ किससे, जीरो से, ठीक है, शिफ्ट के साथ जीरो से। देखिए हम यहाँ पर शिफ्ट के साथ एट प्रेस करते हैं तो दध संयुक्त, शिफ्ट के साथ नाइन करते हैं तो त्र, और शिफ्ट के साथ जीरो करते हैं तो री होता है, ठीक है। तो ये भी हम सीख गए। अब आपको जैसे लिखना हो, अतः लिखा है, अतः, तो अ त विसर्ग लगाना है, कैसे लगाएंगे, तो शिफ्ट दबाना है इधर से और इधर नंबर तीन प्रेस कर देना है, तो देखिए अतः हो गया, यानी शिफ्ट के साथ थ्री से हमारा क्या होता है, विसर्ग लगता है, ठीक है।
अब आपको इन्वर्टेड कॉमा सिंगल वाला लगाना हो तो कैसे लगाएंगे, तो देखिए शिफ्ट के साथ आपको क्या करना है, सिक्स को प्रेस कर देना है, क लिख देते हैं, और शिफ्ट के साथ सेवन को प्रेस कर देना है, तो ये सिंगल इन्वर्टेड कॉमा हो गया, ठीक। आपको यदि डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाना हो दो गो, तो बस शिफ्ट के साथ दो बार सिक्स प्रेस कर दीजिए क, और शिफ्ट के साथ दो बार सेवन कर दीजिए तो डबल लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम इन्वर्टेड कॉमा भी लगा सकते हैं। हलंत भी हो गया हमारा। अब देखिए एक जो है पूरा वाक्य है वो लिखने से आपको लगभग जो है सारा उसमें शब्द हमारा आ जाता है या सारा अक्षर आ जाता है, वो हम लिखते हैं, आप भी उसको अभ्यास करके देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ उंगली हम बैठा लेते हैं, अयोध्या लिखना है तो हम यहाँ कुछ नया आएगा तो हम बताते हैं। अब यहाँ देखिए ध तो आधा था, है ना, अयोध्या लिखने में फिर से लिखते हैं अयोध्या, तो ध आधा आता है यहाँ पे, इसे आपको के से पहले पूरा कर लेना है और शिफ्ट के साथ प्लस से हलंत लगाना है, फिर यह आकार अयोध्या के भूपति, हाँ, श्री दशरथ, है ना, दशरथ के ज्येष्ठ, तो यहाँ ज तो पूरा है, शिफ्ट के साथ आपको प्लस करना है, ये आधा लगा गया हलंत, है ना, ये अब यहाँ आधा मूर्धन्य स तो आधा हो गया ना, पूरा करना है, फिर हलंत लगाना है और फिर ठ लगाना है, ठीक। ये होता है रेमिंग्टन गेल टू, ज्येष्ठ पुत्र, है ना, तो त्र हमारा किससे होगा, शिफ्ट के साथ नाइन से होगा। श्री राम चंद्र, तो न लग गया, लेकिन न हमारा आधा है चंद्र में, तो शिफ्ट के साथ प्लस और फिर यहाँ से द और ये जेड लगा दीजिए तो द्र हो गया, ठीक। जी ने रावण से घमासान, तो शिफ्ट के साथ यहाँ पर आधा घ आया, फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसे पहले के से पूरा कर देंगे, अब हो गया घमासान युद्ध, तो दध संयुक्त शिफ्ट के साथ जीरो में उसकी, बाकी जो अक्षर आपका हमने शुरू में जो लाइन वाला बताया अभ्यास वो कर लेंगे ना, तो आपका हाथ बैठ जाएगा अच्छे से। मैं अमृत, अब री लगाना है इसमें, री कार का मात्रा, तो री का मात्रा कहाँ से लगता है, यहाँ पे प्लस से लगता है, ठीक है, यहाँ से उंगली बैठा देना है ऊपर। अमृत का भेद ज्ञात, तो ज्ञा यहाँ पे क्यों के से ज्ञात हो जाने पर झटपट रथ पर चढ़, ढ लगाए, अब नीचे पॉइंट लगाना है, तो बस ये वन से जो पहले है ना यहाँ पे टिल्ड, इसको दबा देना है, कर जट कर, देखिए हो गया ना वहां बिंदा लगकर अपने। यहाँ पे देखिए मूर्धन्य को न को पूरा किए, फिर शिफ्ट के साथ प्लस और फिर ड प्रचंड, है ना, इस तरह से। फिर भी आपको यदि कोई दिक्कत होती है तो आप हमें बताइए, है ना, नंबर भी आपको मिला ही है हमारा, वहाँ पर आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं, ठीक है, हम वहाँ से फिर देखकर आपको बता देंगे। कोई दिक्कत होती है तो ज़रूर हमसे पूछ सकते हैं। कुछ ही क्षणों में उसके प्राण पखेरु, तो शिफ्ट के साथ ये यहाँ से रू, हो गए। पूर्ण विराम लगाना है, देखिए स्पेस नहीं लगाना है आपको, इधर शिफ्ट दबाना है, इधर शिफ्ट इस उंगली से हमने दबा दिया और ए को प्रेस कर देना है, नहीं सॉरी ए को नहीं, यहाँ पे शिफ्ट के साथ वन को प्रेस कर देना है, ठीक। तो हो गया पूर्ण विराम। अब ऋषियों, री किससे होगा, ये शिफ्ट के साथ जीरो से, और फिर आधा मूर्धन्य स को पूरा यूं, ऋषियों का कहना है कि ऐसा, हाँ विद्यावान, तो दया संयुक्त कहाँ से होता है, शिफ्ट के साथ आपको क्या करना है, यही वाला टिल्ड वाला दबा देना है, विद्यावान। मनुष्य, तो पूरा लिखकर आधा कर देना है, मनुष्य अर्थात रावण की प्र, तो यही जेड दबा देंगे, क्री लगाना है तो क यहाँ से प्लस दबा दीजिए, हर शिकार तब प्रकृति वाला हम्म व्यक्ति, तो वह देखिए पूरा आया, शिफ्ट के साथ प्लस, य हर शिकार क पूरा आ गया तो शिफ्ट के साथ प्लस टी व्यक्ति, है ना, कभी सफल नहीं हो सकता, इसलिए आप लिखते हैं जब तभी आपको लगेगा कि हमारा गलत हो रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, देखते हैं ना वो ठीक हो जाता है अपने आप, है ना। तो कभी घमंड पूरा करके फिर हलंत फिर ड नहीं करना, यहाँ पे पहले ह ये पूर्ण विराम, ठीक है, चलिए। अच्छा, शिफ्ट के साथ ये जो वन है इससे होता है पूर्ण विराम, ये देखिए कृति देव में होता है वन ए से पूर्ण विराम, ठीक है। यहाँ पे शिफ्ट के साथ वन से पूर्ण विराम होता है। तो ये वाला शब्द को आप क्या कीजिए, थोड़ा सा अच्छे से अभ्यास कीजिए, इसमें लगभग हमारा जो आ, मतलब अक्षर है वो हमारा यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसका अभ्यास कीजिए, ठीक है। ये वाला देख लीजिए यहाँ पर, और इसका जो है आप यहाँ पर क्या कीजिएगा, पॉज करके आप लिख लीजिए, चाहे बुक है तो वहाँ से कर सकते हैं। ये शब्द का जो है आप अभ्यास कीजिए, ठीक है। अब इसे हम देखिए बंद करते हैं यहाँ पर। अब हम आ जाते हैं कहाँ पर, तो सॉफ्टवेयर पे। हमारे पास यहाँ पर महेश टाइपिंग ट्यूटर है, हम इसमें आते हैं, है ना। इसके लिए भी हमने एक वीडियो में बताया हुआ था इसे आप कैसे परचेज कर सकते हैं, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट में आते हैं, यहाँ पर हम नाम टाइप कर देते हैं और फिर मान लीजिए हम आपको दो मिनट का ही टाइपिंग टेस्ट बताते हैं। यहाँ पर आपको देखिए मंगल रेमिंग्टन गेल टू सेलेक्ट करना है। यहाँ पर हम कोई ये जो है ले लेते हैं, ये वाला एक्चुअल टेस्ट जो हुआ था उसका, ठीक है। अब यहाँ पर जो हम स्टार्ट करते हैं तो नीचे हमारा मंगल फॉन्ट हो चुका है। यहाँ देखिए अब हम शब्द लिखेंगे तो इसी तरह से हमारा भी वहाँ अंडरलाइन रहेगा, है ना। गंगा भारत की एक अत्यंत। अब देखिए त लिखकर हमें यहाँ पर क्या करना है, ये शिफ्ट के साथ हलंत लगाकर आधा करना है, या न लिखकर शिफ्ट के साथ प्लस से आधा और फिर अत्यंत, इस तरह से लिखना है। पवित्र लिखना है तो प हर्षिकार व और यहाँ पे नहीं, ऐसे लिखना होगा। यदि हम कोई मान लीजिए जानबूझकर गलत लिख देते हैं, जैसे देखिए अब काफी में फ और यहाँ पर क्या है, वहाँ पे देखिए छोटा सा पॉइंट है, तो बस यही टिल्ड वाला, ए से पहले टिल्ड, हम्म, काफ़ी दिनों तक रखने के बावजूद अशुद्ध। तो अशुद्ध देखिए यहाँ पर हमारा ये हमने लिख दिया शिफ्ट के साथ एट, यहाँ पर देखिए ऐसा आया ना, अशुद्ध नहीं होता जबकि, जबकि है ना, अभी तक हम ठीक कर सकते हैं जब तक आप स्पेस नहीं दबाते हैं, है ना। तो फिर साधारण जल कुछ दिनों, ये देखिए मिस्टेक हो गया ना हमारा। अब हमारा ये कैप्स लॉक ऑन हो गया, इसलिए हमारा ये मिस्टेक हो रहा था ही सर। अब नीचे लगाएंगे यहाँ पर हम सर जाता है, पूर्ण विराम यहाँ वन से गंगा का उद्गम, तो द, अब देखिए उद्गम लिखना है तो कोई कोड लिखने का जरूरत नहीं है, द लिख दिए, शिफ्ट के साथ यहाँ पे आपको क्या करना है, प्लस दबाना है, हलंत लगा देना और नीचे आकर ये ग लिख देना, इससे ग होता है, ये वाला से ग, ठीक है। देखिए सेम टू सेम हो गया ना, उद्गम स्थल, पहले पूरा स, फिर शिफ्ट के साथ प्लस और फिर थ और फिर ल, स्थल, है ना, गंगोत्री। तो ये तरह आपको यदि इस लेसन का पूरा चाहिए कि हमें ना पूरा आप करके दिखाइए एक एक अक्षर, तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, हम फिर अलग से आपको वीडियो बनाकर यहाँ पर बता देंगे, ठीक है। आपको यदि दिक्कत होती है ये सब लिखने में तो आप हमें बताइएगा। अभी हम जो है आपको एक ही वीडियो में सोच रहे हैं कंप्लीट कर देते हैं, जिससे आप जो है इसे लिख कर अभ्यास करके सीख सकते हैं।
Gigantic.
इस तरह से जो है हम इसका अभ्यास करते हैं, तो फिर यहाँ पर आपको स्पीड उसका धीरे धीरे दिखाएगा, ठीक है। इसे हम क्लोज कर देते हैं। जो शब्द लिखने में आपको दिक्कत होता है हमें बताएंगे, या हम उसी लेसन का फिर बताएंगे। अब चलिए हम चलते हैं beltron की वेबसाइट पर, वहाँ देखते हैं हमारा टाइपिंग कैसे होता है। तो यहाँ से हम जो है beltron वाला वेबसाइट ओपन करेंगे, क्रोम खोल लेते हैं। beltron के वेबसाइट पे जो हमारा टेस्ट होता है वो भी कहाँ होगा, तो वही आपका रेमिंग्टन गेल 2 पे होता है। देखिए हम यहाँ पर B S E D C लिखते हैं, यहाँ पर हम चेक कर सकते हैं हमारा टाइपिंग का, जो किस तरह से वहाँ पर टाइपिंग लेता है, ठीक है। ये हमारा वेबसाइट खुल गया। यहाँ पर आपको आना है, देखिए यहाँ नीचे व्यू मोड में यहाँ पर, ठीक है। और फिर यहाँ नीचे आते हैं, नीचे इंग्लिश तो आप कर ही लेते हैं, hindi typing test mock link पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर ये हमने पहले भी करके दिखाया है। यहाँ अब हम यहाँ साइन इन पे क्लिक कर देंगे, ये खुलेगा, ठीक है।
और फिर यहाँ नीचे नेक्स्ट करेंगे, यहाँ टिक लगा देना है आपको, फिर यहाँ I am ready to begin कर देना है। अब यदि आप अपने कंप्यूटर पे करेंगे तो आपको ध्यान देना है वही नीचे यहाँ पर जो है मंगल फॉन्ट यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करके देख लेना है इंडिक इनपुट आया कि नहीं। यहाँ देखिए टाइमर शुरू हो चुका है, ऐसे ही चलेगा। यहाँ पे क्लिक करना है, अब वहाँ जो टाइपिंग होगा इसी तरह से आपका कलर किया हुआ रहेगा और हम यहाँ टाइप करेंगे अब अगर आप, तो ये आगे बढ़ते जाएगा। अभी हमें बैक स्पेस करके देखना पड़ता है हम सही लिख रहे हैं कि नहीं। नहीं हो सकता है आपके कंप्यूटर पर ये आगे बढ़ते जाए, हमारे पर नहीं बढ़ रहा है। अब जैसे देखिए न लिखे और यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, शिफ्ट के साथ प्लस दबा देते हैं जिन्हें, ये बैक स्पेस करके चेक करते देखिए, ठीक है ना। अब जैसे मच्छर में हम जानबूझकर गलत कर देते हैं, आधा च ही लिख देते हैं डायरेक्ट, छ र मच्छर, स्पेस बैक स्पेस कीजिए, देखिए मच्छर गलत हो गया, हो गया ना गलत। तो मच्छर अभी हमने बताया आपको मंगल में रेमिंग्टन गेल 2 में हमारा टेस्ट होगा, मतलब म लिखिए, च पूरा लिखिए और शिफ्ट के साथ ये प्लस दबाइए, फिर छ लिखकर फिर ये देखिए अब हमारा सही हो गया है ना। तो हम वहाँ पर टाइपिंग करके वहाँ सुधार भी कर सकते हैं, है ना। जो हमारा टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, ये तो ओरिजिनल टेस्ट है मंगल फॉन्ट का beltron की वेबसाइट पर, तो ऐसे ही हमारा वहाँ भी टेस्ट होगा। तो आप यदि थोड़ा अभ्यास कर लेते हैं तो यहाँ आकर भी जो है इसका प्रैक्टिस पहले से कर लीजिए। फिर ऐसे हम मच्छरों में, हो सकता है आपके कंप्यूटर पे ये कलर होता रहेगा, है ना। जैसे अभी हम इंग्लिश का थोड़ा करके आपको दिखाएंगे, वहाँ आपको पता चल जाएगा। इंग्लिश में हमारे कंप्यूटर पे आगे बढ़ते जाता है। इस तरह से आप यहाँ पर जो है टाइप करेंगे, यहाँ वन से पूर्ण विराम, है ना। तो आप इस तरह से करके देखिएगा, कोई दिक्कत होता है तो फिर हमें बताइए, हम उसका जो है अच्छे से वीडियो फिर बनाएंगे, ठीक है। इसे क्लोज करते हैं। इंग्लिश में यदि करते हैं आप यहाँ पर इंग्लिश में यहाँ पर आ जाते हैं तो वहाँ जो हमें टाइपिंग मिलेगा टेस्ट के लिए वो आपको मिलेगा। किस तरह मिलेगा, तो वही जो कलर किया हुआ रहता है, जो शब्द गलत हो जाएगा तो फिर रेड हो जाएगा। यहाँ पे रेडी टू बिगिन कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे और हम लिखना शुरू करते हैं यू, तो ये मंगल हमारा सेलेक्ट है वहाँ पर, है ना। तो वहाँ तो हमारा ऑटोमेटिक फॉन्ट आ जाएगा, ये तो हम कंप्यूटर पे कर रहे हैं तो चेंज करना होगा। चेंज यहाँ पर इंग्लिश, अब लिखते हैं यहाँ पे, तो you have E V E R Y T H I N everything within. तो इस तरह से आप लिखिए, देखिए यहाँ पर हमारा कलर बढ़ रहा है ना आगे, ये देखिए यहाँ पर ये आपका आगे बढ़ते जाएगा, ठीक है। वहाँ पर पता नहीं हिंदी में क्यों नहीं बढ़ रहा है, हम्म, लेकिन एग्जाम में हमारा बढ़ेगा, ठीक है। अब यदि हम जानबूझकर देखिए एनी का स्पेलिंग गलत लिखते हैं तो वहाँ कलर हो गया। आप बैक स्पेस करके फट से सुधार कर लीजिए, ये नहीं कि बाद में सुधार कर लेंगे, हम तुरंत वहाँ पर एग्जाम में क्या कर लेंगे, अपना सुधार कर लेंगे। जब आप आगे बढ़ जाइएगा ना तो फिर क्या होगा, आपको ढूंढने में थोड़ा दिक्कत होगा कि कहाँ पे हमने गलत किया था। यदि कोई शब्द गलत हो जाता है तो हम तुरंत उसको ठीक कर लेंगे।
अब यदि आप मान लीजिए बढ़ गए आगे, जैसे हम यहाँ पे आर का स्पेलिंग गलत कर देते हैं और फाइव इम्पोर्टेंट, अब हम यहाँ इतना आगे बढ़ गए तो ये ज़रूरी नहीं कि आप ये सब मिटा के वहाँ जाएंगे, बस यहाँ माउस लाइए, यहाँ पे क्लिक कीजिए, आर लिख दीजिए, फिर इधर क्लिक करके अपना आप शब्द लिखिए। जैसे ही हम देखिए आगे लिखेंगे C H A R A C T E R character, तो वहाँ देखिए आपका यहाँ पे आर हमारा ये अब करेक्ट हो गया है ना। तो बाद में भी सुधार कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही माउस पकड़ेंगे ना तो थोड़ा हमारा समय जो है थोड़ा किल हो जाएगा, इसलिए आपका जैसे मिस्टेक हो तो आप क्या कीजिए, टाइपिंग सुधार कर लीजिए, है ना। इस तरह से जो है आप टाइपिंग कीजिएगा, ठीक है। तो हम कंप्लीट आपको देने का कोशिश किए हैं, फिर भी यदि आपको कोई दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट में कीजिए, हम उसका सॉल्यूशन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। चलिए, थैंक यू.